हलो फ्रेंड्स आज मैं ब्रेक्फास्ट रेसिपी में बना रही हूँ मूं अप्पे यहाँ पर मैंने साबुत मूं लिये हैं देखिए इनको मैंने 5 गहंटे तक सोख करके रखा था यह अच्छी तरह से सोख हो गए हैं यहाँ पर हमने 3 प्याच बारिक चोप करके लिये हैं धनिया पत्ति अद्रक लहसून और हरी मिर्च तीन गाजर बिल्कुल बारिक चोप की है और आधी कटोरी कॉर्ण नमक स्वादा नुसा तो सबसे पहले हम मूं को मिक्सर में पीस लेंगे इसमें हम मूं जो हमने बिगो के रखे थे वह इसमें पूरे डाल देंगे अब इसमें हम अद्रक लहसून अगर आपको लहसून का टेस्ट पसंद नहीं आता है तो आपना डाले हरी मिर्च नमक डालकर बारिक पेस्ट बना लेंगे देखिए बिल्कुल बारिक पिस गया है अब हम इसको एक बड़े बर्तन में ट्रांसफर कर लेते हैं मूं का मूं के अपके बहुत हेल्जी और टेस्टी बनते हैं मूं हमारी हेल्थिक के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं आप एक बार इस रेसिपी को जरू ठ्राय करें बिल्कुल कम तेल मसाल्दों से बनकर तयार होते हैं यह अपके और इसके साथ हम एक चक्नी बनाएंगे वह चक्नी में बहुत ही पेस्टे लगती है तो सारा बेटर हमने इसमें ट्रांसफर कर दिया है इसमें अब हम धनिया आपती प्याज कॉम यह मैंने फ्रीजर में स्टोर करके रखें तो कॉम गाजर डालकर अच्छी तरह मिक्स करेंगे अब इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे लाल मिर्ची नमक स्वादा मुसार नमक हमने थोड़ा पहले भी डाला था हींग काली मिर्च पाउडर अब हम बेटर को अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे मसाले हमारे सारे मिक्स हो गया है अब हम इसमें आदा चोटी चम्माच मीठा सोडा डाल देंगे और इसको भी अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे अच्छी तरह मिक्स हो गया है अब हम अपे पेन को ओल से ग्रीज कर लेते हैं अब हम अपे पेन में थोड़ा सा एक एक दो दो बून ओल डाल देंगे ब्रश की हेलप से अच्छी तरह से ग्रीज कर लेंगे पूरा यह बिल्कुल कम तेल मसालों से बंद कर तयार होता है खाने में बहुत ही हेल्दी और टेस्टी है अब इसमें हम थोड़े-थोड़े से सरसो के दाना एट कर देंगे एक-एक चमज बेटर इसमें राल देंगे पूरे अपके पन को बेटर से फील कर देंगे और आच धीमी करके इसको एक साइट से पका लेंगे अब हम इसको ढख देंगे अब धीरे-देर हम एक-एक करके अपकों को पलकते जाएंगे जो जो अपके हमारे अच्छी तरह फ्राय हो गए हैं उनको हम बाहर निकाल लेंगे फर्स्ट बेच तयार हो गया है अब हम इसमें फर्स्ट बेच को निकाल लेंगे और सेकंड बेच में डाल देंगे अब इसमें हम सेकंड बेच भी अच्छी तरह फिल कर लेंगे आज हमें गेस की विल्कुल सिम ही करनी है ताकि हमारे अपके अच्छी तरह से अंदर से भी कोख हो जाएं अब हम अप्पे के साथ खाने के लिए चटनी तयार कर लेते हैं तो सबसे पहले हमने एक पेन में थोड़ा सा ओयल डालेंगे इसमें हम अद्रक लैसून हारी मिर्च एट कर देंगे मुमफली के दाने चने भूने वे चने डालकर अच्छी तरह से भून लेंगे नार्यल सूखा नार्यल ग्रेट किया हुआ यह भी डालकर अच्छी तरह से भून लेंगे सब चीजें हमारी रोस्ट हो गई है अब हम गेस बन करकर मिक्सर को थंड़ा होने देंगे फिर इसकी चट्नी बनाएंगे इसमें हम धन्या एड करेंगे इसको थंड़े होने का इंतिजार करते है आप हम आरे सारी चीजें थंडी हो गई हैब मिक्सर के जार में टांस पर कर देंगे अब इसमें हम हारा धनिया एक कर देंगे आधा कटोरी दही और नमक स्वाता नुसार अब इसको बारिक पीस देंगे देखिए हमारी चटने भी बनकर तयार हो गई है अब हम इसको एक बाउल में ट्रांसफर कर लेते हैं और इसका तड़का तयार कर लेते हैं कपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपप तरी पता, लाल मिर्स पाउंडर, फिर ये तड़का कस्णी को पर डाल देंगे, और अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे, लीजिये बनकर तग्यार हो गए हमारे साबुत मूं के वेजी टेपल अपपे, खाने में बहुत ही टेस्टी, देखी मैं आपको एक तोड़ के दिखाती हो, एक बर आप इस रेसिपी को ज़रू ट्राय करें और पसंद आती है तो लाइक कमेंट शेयर करना न भूले, आप बना कर देखें, बहुत हेल्दी और टेस्टी, आप इस चटनी को पूरी के साथ, पराठे के साथ, इटली के साथ, डोसा के साथ, पकोड़े के साथ, सब क मेरी रेसिपी पसंद आती है तो लाइक ज़रूर करें और कमेंट करना न भूले, थेंक यू